खबर जबलपूर से है जहां टर्की से जबलपूर आया व्यक्ति ओमिक्रॉन पॉजिटिव पाया गया है दो दिन पहले ही व्यक्ति टर्की से जबलपूर आया हुआ था जबलपुर के संजीर्वी नगर इलाके में रहने वाले एक व्यक्ति टर्की में काम करते हैं, वे दो दिन पहले भारत लोट कर आए हैं। टर्की से यह व्यक्ति अपने घर में रह रहे थे, जांस रिपोर्ट में वे ओमिक्रोन पॉजिटिव आए हैं। उनके पुरिपरिव वह भारति व्यक्ती ही है जो तर्की में काम करता है और वह कल इहां पर पर wiring के लिए जीनों सीक्वेंसिंग तूं सेंपल बेजा जा रहा है इसके अत्रिक उनके परिवार के लोगों के भी sampling करा ली गई है उनकी report are related है क्योंकि वो परिवार के लोगों के संपर्ग में आया था वैसे जो विदेश से जो भी लोग आ रहे हैं जैसे दिल्ली के माध्यम से आये तो इसकी जाज दिल्ली में भी हुई है लेकिन उस समय उसकी रिपोर्ट नेगेटिव थी लेकिन हमारे हाँ भी जब आता है तो हम लोग रिपीट करते हैं क्योंकि कई बार नेगेटिव आने के कुछ घंटों बाद जब वाइरल लोड बढ़ता है तो वो पॉस्तिव हो सकता है तो इसको आइसोलेशन के लिए मेडिकल कॉलेज में भरती करा दिया गया है जैसा साशन के निर्देश है कि सभी पॉस्तिव को आइसोलेशन के लिए मेडिकल कॉलेज में भरती कर दिया इंडियन ही है और चुकि तरकी में वो काम करता था अभी वहां से लोटा है तो जानकारी मांगी थी कि नौममबर में जितने लोगों को लिस्स प्राप नहीं हुई है। मैंने रेमाइंडर भी भेज दिया है तो हो सकता एक दो दिन में हमको लिस्ट मिल जाएगी जो लोग बाहर से आये बहुत सम्मेयदन सीığımız आसे लिसा सर्ट के अरफ हान में जी इयरलाइंस के तक है चालि अरॉन की रहता है से कि आरीarsa आहें पढ़ते साथी क्योंकि यес लाइन्स लीने रहती है जो फिर्वलर्ण अहां रहती से हुन्होंले उस एर्लाइंस के पूल